हेलो फ्रेंड्स आगेते आप सभी का आर्वेद यूट्यूब में तो फ्रेंड्स आज मैं आप लोगों के लिए कोश्चन लेकर करके आँँ यह कोश्चन क्लास 9 की महत से चप्टर नॉम्मर 6 लाइन्स एंड एंगल से लिया गया है यह कोश्चन एक्सरसाइज 6.2 का आप अगर इस चेप्टर के और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आप वहां पर जा करके देख सकते हैं तो चलिए फिर सुरू करते हैं इस कुश्चन में से क्या पुछा गया है तो यह है हमारे कुश्चन नमबर 2 इन फीग सब्सक्रियों करनी हैं यह थो कि यह हमारी लाइन यह यह परलइल है और यह तीनों लाइन आपस में पैरलेल हैं क्योंकि अगर आप देखो तो अगर यहां पर कौमन कोई लाइन है तो यह दोनों लाईन अपस में अपने पर jojo जाएंगी अब यहां पर हमें X कि बतानी है इसकी वैलू बतानी है एक्स की कोश्चन में हमसी क्या पुचया है find x लेकिन हमें यहां पर आई का जो रेशियो है वो 3 दिया है और जेड का जो रेशियो है वो 7 दिया है ठीक है यह तो हो गया कुश्चन के बारे में अब करेंगे कैसे पहले आप इसे समझ लीजिए देखो जैसे यह हमारी पैरलल लाइने हैं और यह हमारा यहां पर क्या है कि जैसे जब यहां 000 है इसके इकोल होगा बाइन Difficiency कर सकते हैँ से करूंगा तो यहां पर ध्यान से देखो अगर मैं इसे वन मान लेता हूं और मैं से बन मान लेता हमें कुछ ना कुछ रेशियो को मानना पड़ेगा सॉलिवसन है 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 लेट है है वाई इस इक्वल टू है थ्री एम एंड जैड इस इक्वल टू सेवन एम अब ध्यान दो आप यहां पर कोई भी लेटर मान सकते हो वैसे तो जादी तर हम लोग एक्स मानते हैं लेकिन यहा देखे सकते हो मैंने यहाप पर एम लिया है रेशियो को क्या लिया है तो यह वाई इकल टू थ्री एम और जड़ी इकल टू सेवन एम हो जाएगा देन ठीक कि इस परलल में बात करेंगे सीडी परलल टू एफ एज एज सीडी परलल टू एफ विह थिव्य हैं जो हमारा एंगल को यहां पर आमने वन माना थो यह क्या हो जाएगा यह हो जाएगा एंगल बान देखो यहां पर एंगल वान इस इकल टू एंगल जड़ आप इसका रीजन होगा अल्टरनेट इंटीर एंगल ठीके, region क्या होगा, alternate interior angle अब आप एक बात समझो, अगर आपने angle 1 is equal to z मान रखा है और z की value कितनी है, 7m, तो आप यहाँ लिख सकते हो, angle 1 is equal to 7m इसे आप equation 1 मान सकते हो, ठीके, अब इतना हो गया अब हम यहाँ पर, इस point पर, यह देखो, एक सीधी line है और यह एक ray निकल रहा है, तो इस ray पर, बने दोनों angle जो इस सीधी line पर बन रहे है उनका सम 180 degree होगा, linear pair angle, तो मैं आप लिख सकते हैं, further angle 1 plus y is equal to 180 degree, region linear pair, क्या होगा linear pair, लेकिन आपको पहले से पता है कि angle 1 is equal to कितना होता है, 7m, और y is equal to कितना है, 3m, तो यह हो जाएगा 7m plus 3m is equal to 180 degree, और 7 plus 3 कितना होता है, 10m, 10m is equal to 180 degree, और y is equal to कितना हो जाएगा, 180 by 10, और 10 से यह कट जाएगा, तो आजएगा, y is equal to 18 degree, कितना हो जाएगा, m is equal to 18 degree, यहाँ से क्या होगा, कि यह जो आपने y is equal to 3m मान रखा है, तो y कि वैलू कितनी हो जाएगी, y is equal to 3 into, यह देखो, m की वैलू है 18, तो यहाँ पर कर रख दोगे 18, तो 18, 3 जाएगा, 54, y की वैलू कितनी हो जाएगी, 54 degree, आप देखो वैसे तो z find करने की जरूत है नहीं, क्योंकि question में हमसे z नहीं बोला है, question में हमसे x बोला है, लेकिन फिर भी, बहुत सारे solutions में z की value find है, तो z हम calculate कर लेते हैं, तो यह z होता है 7 into m, लेकिन m की वैलू कितनी है, m की वैलू है 18, तो यहाँ पर हो जाएगा 18, 18 का table 7 times पड़ोगती हो जाएगा 126, यानि z की value कितनी आ गई, 126, देखो, y की value 54 degree, z की value 126 degree, अब एक बात समझो आप, मैं यह सब हटा करके यहाँ पर इनकी values write कर देता हूँ, आपने z की value find किया 126, तो यह भी हो जाएगा 126 by alternate interior angle, और यहाँ पर y की value आपने find किया 54, अब जो हमें work करना है, x के लिए करना है, तो नीचे वाली चीज़ों को हटा देता हूँ, इसकी जरूरत नहीं रहे गए अब हमारे पास, अब क्या होगा, यह transversal है, यह दोनो parallel line है, यहाँ पर आपका x है, अब इन दोनों का sum 180 degree होगा, क्योंकि यह दोनों transversal के same side पर है, तो एक identity होता है कि the angle sum of same side of transversal is equal to 180 degree, है ना, तो वही आपर लगाएंगे same side of transversal, इसको अटा देते हैं, as a-b parallel to c-d and transversal intersect the lines v है, तो देखो, जब a-b parallel है c-d के और यह transversal इसको intersect कर रहा है, तो मैं मिलेगा का x plus y is equal to 180 degree, x plus y is equal to 180 degree, अब इसका region होगा, angle sum on same side of transversal, is 180 degree, तो यह इसका region होगा, ठीक है, अब आप देखो, y की value आपको यहां से पता है 54 degree, तो यह आप पूट कर देंगे x plus 54 degree is equal to 180 degree, ठीक, 54 उदर जाएगा, तो minus होगा 180 degree, minus 54 degree, तो यह आजाएगा देखो, 10 minus 4, 6, 7 minus 5, 2, और 1 minus 0, 1, तो x की value आजाएगा कितना, 126 degree, ठीक है, तो यह मारा answer हो गया, इस question का, और यहां पर हमने x की value को find कर लिया, तो आप चाहिए तो इसे write down कर लें, या फिर वीडियो को पहुँच करके screenshot ले लें, तो दोस्तों comment box में बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो अगर जर्या भी पसंद आया है, तो वीडियो को like करें, और अपने दोस्तों को भी share करें, अगर इस channel पर आप नए हैं, तो चैनल को भी subscribe करें, हम मिलेंगे अगले वीडियो में, अगले question के साथ, तब तब अगले thank you class,